हेलो एवरीवन, मैं हूँ Smita और स्वागत है आपका Smita Style में। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही beautiful party wear baby frock की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करने वाली हूँ, जिसे मैंने three to four year girls के लिए बनाया है और इसकी आप लोगों की बहुत टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाएंगे और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर कीजिएगा। सबसे पहले फैब्रिक देख लेते हैं कि मैंने इसके लिए कौन से फैब्रिक को यूज़ किया है। तो सबसे पहले देखिए, ये नेट का प्लेन फैब्रिक है और इसे मैंने टू मीटर लिया है। इसके बाद ये मैंने लाइनिंग का फैब्रिक लिया है, इसे भी मैंने टू मीटर ही लिया है। और ये जो है ये टापेटा सिल्क फैब्रिक है, इसे भी मैंने टू मीटर ही लिया है। और इसके बाद इसमें मैंने कैन कैन यूज़ किया है, इसे भी मैंने टू मीटर ही लिया है। सबसे ऊपर ये सीक्वेंस का फैब्रिक आएगा और इसे मैंने वन मीटर लिया है। ये थ्री डी सीक्वेंस का फैब्रिक है। और अब हम कटिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले लाइनिंग की फैब्रिक को कट करेंगे। तो लाइनिंग की फैब्रिक को इस तरीके से मैंने टू फोल्ड करके रखा है। इसके बाद इसको एक और बार फोल्ड करेंगे और ये हमारा फैब्रिक फोर फोल्ड हो जाएगा। अब ये देखिए, फैब्रिक ऊपर से बिल्कुल बराबर नहीं है, ऊंचा नीचा है। तो इसे बराबर करने के लिए पहले हम स्केल से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और इसी लाइन से हम अपनी मार्किंग स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने फाइव इंच पे मार्क किया है, आप अपने मेज़रमेंट के हिसाब से मार्क कीजिएगा। इसके बाद हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं 4.5 इंच पे मार्क कर रही हूँ और अब इन दोनों पॉइंट को हम स्केल की हेल्प से मिला लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हम चेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए जितना भी आपका चेस्ट का मेज़रमेंट है आप उसे फोर से डिवाइड कर लीजिए। मेरे केस में फोर से डिवाइड करने के बाद 6.5 इंच आता है। तो ये मैंने 6.5 इंच पे मार्क करके इस तरह से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर ली है। अब यहाँ से हम अपर पार्ट की लेंथ की मार्किंग करेंगे। तो मेरी जो तैयार लेंथ है वो है टेन इंच और इसमें वन इंच और प्लस करेंगे स्विम अलाउंस के लिए। तो ये मैंने इलेवन इंच पे मार्क कर लिया है और यहाँ से भी हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पे हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है आप उसे फोर से डिवाइड कर लीजिए। मेरे केस में 5.5 इंच आता है, तो ये मैंने मार्क कर लिया है। और ऊपर जो हमने चेस्ट की मार्किंग की है, नीचे वेस्ट की मार्किंग की है, दोनों को इस तरीके से हम मिला देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो यहाँ फ्रंट और बैक दोनों का मैं आर्म होल सेम ही रखूँगी और ये मैंने वन इंच पे मार्क किया है और यहाँ से आर्म होल का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पे हम नेक की मार्किंग करेंगे। तो ये मैं टू इंच पे मार्क कर रही हूँ और इसकी जो गहराई है वो भी मैं टू पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करूँगी और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके एक बॉक्स बना लेंगे। इसके अंदर हम अपना नेक का शेप ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे मैं राउंड नेक बनाने वाली हूँ। तो मैं राउंड नेक यहाँ पे इस तरीके से ड्रॉ कर लूँगी और यहाँ से हाफ इंच शोल्डर डाउन कर देंगे इस तरीके से। इसके बाद यहाँ पे हम अपने सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो मैं एक से दो इंच की यहाँ पे सिलाई मार्जिन ऐड कर लूँगी। तो ये हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है और अब हम इसको कट कर लेंगे।
लाइनिंग की फैब्रिक में हमारे अपर पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब इसको ही रख करके ये जो टापेटा सिल्क वाला फैब्रिक है और ये जो नेट का सीक्वेंस वाला फैब्रिक है, इसे हमें कट करना है। सेम लाइनिंग की फैब्रिक को ही रख करके तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। इसके बाद लाइनिंग की फैब्रिक में हम स्कर्ट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए जो हमारा बचा हुआ लाइनिंग का फैब्रिक था, उसे मैंने इस तरीके से टू फोल्ड करके बिछा लिया है और इसे एक और बार फोल्ड करके हम इसे पहले फोर फोल्ड करके बिल्कुल बराबर कर लें। इसके बाद यहाँ कॉर्नर पे हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे और वेस्ट की मार्किंग करने के लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है, आप उसे 6.28 से डिवाइड कर लीजिए। आप किसी भी साइज़ के लिए बनाइए, छोटे के लिए, बड़े के लिए या किस प्लस साइज़ के लिए आपको 6.28 से ही डिवाइड करना होता है जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट होता है। तो यहाँ पे जो मेरा वेस्ट का मेज़रमेंट है वो है 22 इंच और इसे मैंने 6.28 से डिवाइड किया है तो आया है 3.5 इंच। तो यहाँ पे मैं 3.5 इंच पे मार्क कर लूँगी और मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे ही रखते हुए पूरे में 3.5 3.5 इंच पे इस तरीके से मेजरिंग टेप को घुमाते हुए हमें मार्क कर लेना है और सारे डॉट्स को मिलाते हुए इस तरीके से कर्व लाइन ड्रॉ कर लेना है। ये हमारे वेस्ट का मेज़रमेंट हो जाएगा। इसके बाद हम लेंथ की मार्किंग करेंगे। तो ये जो हमने वेस्ट की मार्किंग की है, यहाँ से हम लेंथ की मार्किंग करेंगे और जितनी भी आपकी फ़्रॉक की तैयार लेंथ है, लाइनिंग का फैब्रिक आपको उससे छोटा कट करना होता है। तो मेरी जो फ़्रॉक की तैयार लेंथ है वो है फिफ्टीन इंच। तो ये लाइनिंग की फैब्रिक को मैं थर्टीन इंच रखूँगी। तो यहाँ से जब हम लेंथ की मार्किंग करेंगे तो यहाँ पे ये देखिए ये थर्टीन इंच है और इसमें एक इंच और प्लस करेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो यहाँ पे मैं ये फोर्टीन इंच पे इस तरीके से मार्क करूँगी। अब मेजरिंग टेप को ऊपर कॉर्नर पे रखेंगे और देखेंगे ये जो हमने 14 इंच पे मार्क किया है वो कहाँ आ रहा है। तो ये देखिए 17.5 इंच पे आ रहा है।
और अब मेजरिंग टेप को इसी तरीके से कॉर्नर पे ही रखते हुए पूरे में हम 17.5 17.5 इंच पे मार्क कर लेंगे, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ।
इसके बाद इन सारे डॉट्स को मिला करके हम कर्व लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारी वेस्ट की और ये लेंथ की मार्किंग हो गई है और अब हम इसे कट करेंगे। तो नीचे मैं इसे सिर्फ लेंथ से कट कर रही हूँ, ऊपर ये जो वेस्ट की मार्किंग है इसे अभी हम नहीं कट करेंगे। इसके बाद ये हमारा टापेटा वाला फैब्रिक है और इसे पहले मैंने इस तरीके से टू फोल्ड किया हुआ है और अब इसे एक और बार फोल्ड करके फोर फोल्ड कर लेंगे, जैसे हमने अपने लाइनिंग की फैब्रिक को किया था। और इसके ऊपर ये जो हमने लाइनिंग का फैब्रिक कट किया था उसे प्लेस करेंगे। और ये जो हमारा टापेटा का फैब्रिक है इसे हमें लाइनिंग की फैब्रिक से टू इंच बड़ा कट करना है। तो मेजरिंग टेप को इस तरीके से कॉर्नर पे रखेंगे और ये जो लाइनिंग का फैब्रिक है उसे हमने 17.5 इंच पे कट किया था और ये जो टापेटा का फैब्रिक है इसे हम 19.5 इंच पे कट करेंगे। तो मेजरिंग टेप को इसी तरीके से ये देखिए ऊपर की तरफ कॉर्नर पे रखेंगे और पूरे फैब्रिक में इसी तरीके से 19.5 19.5 इंच पे पहले हम मार्क कर लेंगे और सारे मार्क को मिला करके हम कर्व लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसी मार्किंग के ऊपर हम इसे कट कर लेंगे।
तो ये मैंने इसे कट कर लिया है। इसके बाद अब हम वेस्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए लाइनिंग की फैब्रिक को और टापेटा जो सिल्क फैब्रिक है दोनों को मैंने साथ में रखा है और दोनों की वेस्ट को मैं यहाँ पे साथ में ही कट करूँगी ताकि हमारी जो वेस्ट है बिल्कुल इक्वल कटे। तो ये देखिए लाइनिंग की फैब्रिक में और ये जो हमारा टापेटा वाला फैब्रिक था, दोनों फैब्रिक में हमने कटिंग कंप्लीट कर ली है। और जब हम इसे खोलेंगे तो ये देखिए पूरा पूरा एक फुल सर्कल हमारे पास आ जाएगा। और देखिए इसमें एक भी जोड़ नहीं आया है, ये चारों तरफ से ज्वाइंट है और इसका फ्लेयर बहुत सुंदर आएगा। इसके बाद ये जो हमारा प्लेन नेट है इसे हमें कट करना है। तो ये देखिए इसको भी मैंने इस तरीके से फोर फोल्ड करके रखा हुआ है और अब इसमें हम अपनी मार्किंग करेंगे। इसमें जो हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे वो हम जो लाइनिंग की फैब्रिक में और हमने टापेटा वाले फैब्रिक में किया है उससे ज़्यादा करेंगे, क्योंकि ऊपर हमें गैदर्स बनाने हैं। तो हमने लाइनिंग की फैब्रिक में 3.5 इंच पे किया था और यहाँ पे उसका जस्ट ट्रिपल हमें लेना है। तो मैं यहाँ पे 10 इंच पे मार्क करूँगी। तो मेजरिंग टेप को इस तरीके से कॉर्नर पे रखेंगे और 10 इंच पे हम पूरे में एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक मार्क करेंगे और सारे डॉट्स को मिला करके इस तरीके से कर्व लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इसके बाद हम लेंथ की मार्किंग करेंगे और इसकी लेंथ जितनी हमने अपने टापेटा फैब्रिक की लेंथ रखी थी उतनी ही रखनी है और उसकी लेंथ हमने 16 इंच रखी थी। तो यहाँ पे जो हमने ये वेस्ट की मार्किंग की है वहाँ से नीचे की तरफ 16 इंच पे हम मार्क करेंगे। इसके बाद मेजरिंग टेप को इस तरीके से कॉर्नर पे रखेंगे और देखेंगे कि ये हमारा 16 इंच कहाँ आ रहा है। तो ये हमारा 26 इंच पे आ रहा है और मेजरिंग टेप को इसी तरीके से कॉर्नर पे ही रखते हुए पूरे में हम 26 26 इंच पे एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक मार्क कर लेंगे और इन सारे मार्क को मिला करके हम एक कर्व लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो नेट के फैब्रिक में हमारी मार्किंग हो गई है और अब इन दोनों मार्क को हम कट कर लेंगे।
और जब हम इसको खोलेंगे तो ये देखिए ये हमारे पास दो इस तरीके से हाफ सर्कल आ जाएंगे। अब यहाँ पे साइड पे हमें इसे स्टिच करना है, तो पहले हम एक तरफ यहाँ पे साइड की स्टिच कर लेंगे।
इसके बाद सारे पीसेस के जो नीचे के रॉयजेस हैं उसे हमें हैम करना है। तो यहाँ पे सारे पीस में मैं पीको कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे डबल फोल्ड करके भी स्टिच कर सकते हैं। तो पहले मैं सब में पीको कर ले रही हूँ। तो सबसे पहले ये देखिए जो ये हमारा लाइनिंग का फैब्रिक था इसमें हमने नीचे की तरफ इस तरीके से पीको कर लिया है और अब हम इसमें कैन कैन अटैच करेंगे। अब ये जो कैन कैन है इसे मैंने इस तरीके से फोर फोल्ड करके रख लिया है और पूरे में मैं सेवन सेवन इंच पे मार्क करूँगी क्योंकि मुझे यहाँ पे सेवन सेवन इंच की पट्टियाँ कट करनी हैं। और अब हम इसे यहाँ से कट कर लेंगे। तो ये मैंने एक पट्टी सेवन इंच की कट कर ली है और इसके बाद इसमें से मैं एक और पट्टी कट करूँगी। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कैन कैन अटैच कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे दो इस तरह से सेवन सेवन इंच की पट्टियों को कट किया है और दोनों को अब हम यहाँ से एक दूसरे के ऊपर रख करके स्टिच कर लेंगे।
इसके बाद इसको हम लाइनिंग की फैब्रिक में अटैच करेंगे। तो ये लाइनिंग की फैब्रिक को मैंने पूरा खोल के बिछा लिया है और अब हम लाइनिंग की फैब्रिक में पहले मार्क करेंगे कि हमें इसे कहाँ अटैच करना है। तो नीचे से मैं सेवन इंच पे मार्क करूँगी और पूरी लाइनिंग में इसी तरीके से सेवन सेवन इंच पे पहले मैं मार्क कर लूँगी।
और सारे मार्क को हम मिला लेंगे। इसके बाद इसी लाइन पे हमें कैन कैन अटैच करना है। तो ये देखिए, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, सेम इसी तरीके से कैन कैन को इस तरीके से रखना है और यहाँ पे मैं बॉक्स प्लेट बना रही हूँ। तो इस तरीके से मैं प्लेट्स बनाती जाऊँगी और उसे पिन से सिक्योर करती जाऊँगी। पूरे लाइनिंग की फैब्रिक में जहाँ जहाँ हमने मार्क किया है, हमें सेम इसी तरीके से करना है।
तो ये पूरे लाइनिंग की फैब्रिक में मैंने कैन कैन को बॉक्स प्लेट बना करके पिन की हेल्प से अटैच कर लिया है। और यहाँ पे ये देखिए, ये जो दोनों कॉर्नर मिलते हैं, यहाँ पे ये खुला हुआ है, दोनों को एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और इसको यहाँ से स्टिच कर लेंगे और पूरे में स्टिच कर लेंगे। इसके बाद जो हमारा ब्लैक कलर का सीक्वेंस का फैब्रिक है, उसे हम कट करेंगे और उसकी क्लिप मुझसे डिलीट हो गई है, तो ये मैं आपको पेपर पे कट करना बता रही हूँ। और ये जो फैब्रिक है ये हमारा कम है, तो इसे मैं अलग तरीके से कट करूँगी। जैसे मैं आपको पेपर में बता रही हूँ, सेम इसी तरीके से आपको फैब्रिक पे कट करना है। मेजरिंग टेप को इस तरीके से कॉर्नर पे रखना है और पूरे फैब्रिक में इसी तरीके से 21 इंच पे हमें मार्क करना है, एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक। और सारे मार्क को मिला करके हमें कर्व लाइन ड्रॉ कर लेना है। इसके बाद जितनी हमारी फ्रॉक की लेंथ है उतना हमें कट करना है। तो ये जो नीचे हमने मार्किंग की है वहाँ से हम मार्क करेंगे ऊपर की तरफ, जहाँ पे 16 इंच आ रहा है वहाँ पे हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे, क्योंकि हमारी जो मेन फैब्रिक है उसकी लेंथ 16 इंच है। और इस मार्क से हल्का सा कर्व शेप देते हुए हमें इस तरीके से इसको मिला देना है, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। और अब इन दोनों मार्क को हम कट कर लेंगे और ये हमारा हाई लो जैसा पैटर्न क्रिएट हो जाएगा। और देखिए सेम इसी तरीके से मैंने ये ब्लैक कलर के सीक्वेंस वाले फैब्रिक को भी कट किया है। इसके बाद ये जो हमारा प्लेन नेट वाला फैब्रिक था, इसे मैंने यहाँ से देखिए ज्वाइन कर लिया है दोनों पीस को। अब इस पूरे फैब्रिक में हमें गैदर्स बनाना है, तो उसके लिए आप यहाँ पे छोटी छोटी सी प्लीट्स इस तरीके से बना सकते हैं, या फिर पूरे में बड़े टाके की स्टिच लगा करके उसको खींच करके गैदर्स तैयार कर सकते हैं। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये जो हमारा नेट का प्लेन वाला फैब्रिक था, इसकी वेस्ट लाइन पे मैंने इस तरीके से गैदर्स बना लिया है। अब इसमें हम अपना सीक्वेंस वाला जो फैब्रिक है उसे अटैच करेंगे फ्रंट में। तो ये जो सीक्वेंस वाला फैब्रिक था इसकी भी वेस्ट लाइन पे मैंने थोड़ा थोड़ा सा गैदर्स बना लिया है और यहाँ पे नीचे की तरफ मैंने इसमें पीको कर लिया है। अब दोनों को किनारी को बिल्कुल यहाँ पे बराबर से हम रखेंगे, बराबर से मिलाएंगे और वेस्ट लाइन को वेस्ट लाइन से मिलाएंगे और दोनों को बिल्कुल बराबर से करके पहले हम एडजस्ट कर लेंगे, जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसको एडजस्ट करना है और ये किनारी से किनारी यहाँ पे बिल्कुल बराबर से हमें मिलाना है और वेस्ट लाइन पे भी बराबर से मिला करके वेस्ट लाइन पे और साइड में पहले हम स्टिच कर लेंगे।
तो ये देखिए सीक्वेंस वाले फैब्रिक को मैंने प्लेन फैब्रिक में अटैच कर लिया है। अब ये जो प्लेन फैब्रिक की बैक साइड है इसको हम फ्रंट के ऊपर रखेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें इसकी साइड की स्टिच लगानी है। तो ये देखिए यहाँ से तीनों पीस के किनारों को इस तरीके से हम पकड़ेंगे और पूरे में एक बार स्टिच कर लेंगे। तो ये मैंने साइड की स्टिच लगा ली है और ये देखिए ये हमारा कुछ इस तरीके से बन करके तैयार हुआ है। अब हमारी सारी पीस तैयार हो चुकी है। अब सबको हम ज्वाइन करेंगे। तो सबसे पहले ये जो हमारा नेट वाला फैब्रिक है इसको मैं इस तरीके से खोल के बिछा लूँगी। जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से इसको पूरा खोल लेना है। अब इसके ऊपर ये जो हमारा टापेटा वाला फैब्रिक है इसको भी मैं खोल के रख लूँगी। वेस्ट लाइन से सबको बिल्कुल बराबर से रखना है। और सबसे लास्ट में यहाँ पे ये जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है इसको भी मैं खोल के बिछा लूँगी। Can can अंदर की तरफ होना चाहिए। अब इन तीनों को वेस्ट लाइन से बिल्कुल बराबर से हम पकड़ेंगे और पहले पिन से, आप चाहें तो पहले पिन से सिक्योर कर लीजिए या फिर इसको इसी तरीके से पकड़ करके स्टिच कर लीजिए। तो यहाँ पे पहले मैंने इसे पिन से सिक्योर कर लिया है और अब हम पूरे में स्टिच कर लेंगे। स्कर्ट पार्ट कंप्लीट करने के बाद अब अपर पार्ट कंप्लीट करेंगे। तो लाइनिंग की फैब्रिक को ही रख करके मैंने ये सीक्वेंस वाला फैब्रिक और ये जो हमारा टापेटा वाला फैब्रिक था दोनों को मैंने कट कर लिया है, फ्रंट और बैक दोनों। इसके बाद इसमें से एक पीस जो कि हमारा बैक का पीस है उसको सेंटर से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम टू इंच पे मार्क करेंगे क्योंकि यहाँ पे हम कट लगाएंगे पीछे हुक और आइज लगाने के लिए। और ये जो हमने मार्क किया है यहाँ तक हम इसको कट कर लेंगे और लाइनिंग की फैब्रिक में भी सेम इसी तरीके से करेंगे। अब इसके बाद हम इसको खोल लेंगे और ये देखिए ये जो सीक्वेंस वाला फैब्रिक है और ये जो टापेटा वाला फैब्रिक है दोनों की सीधी साइड मैंने ऊपर की तरफ रख करके दोनों को पिन की हेल्प से इस तरीके से मैंने सिक्योर कर लिया है। अब इसके ऊपर हम लाइनिंग का फैब्रिक अटैच करेंगे। तो ये जो हमारा मेन फैब्रिक है इसकी सीधी साइड मैंने ऊपर की तरफ रखी है और इसके ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक को रख करके यहाँ आर्म होल पे और नेक पे और ये जो हमने कट लगाया है इसके किनारे किनारे स्टिच करेंगे। तो पहले मैं इतना कर ले रही हूँ। और सेम इसी तरीके से जो ये हमारा फ्रंट का पीस है उसके भी नेक को और आर्म होल को हम स्टिच कर लेंगे। तो इसकी भी सीधी साइड ऊपर की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर लाइनिंग की फैब्रिक को रख करके आर्म होल पे और नेक पे पहले हम स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए ये मैंने पूरे में स्टिच कर लिया है और जहाँ जहाँ हमने स्टिच किया है अब वहाँ पे हम इस तरीके से छोटे छोटे से कट्स लगाएंगे और जहाँ जहाँ कॉर्नर है वहाँ पे हम अच्छे से कट्स लगाएंगे ताकि हम इसे इजीली टर्न कर सकें। और आर्म होल पे भी छोटे छोटे से कट्स लगाएंगे। अब ये जो लाइनिंग का फैब्रिक है इसको हम बैक साइड पे टर्न करेंगे और ये जो सीक्वेंस का और ये टापेटा का फैब्रिक है इसको हम एक साइड पे रखेंगे। तो जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से लाइनिंग की फैब्रिक को हम टर्न कर लेंगे बैक साइड में। तो ये देखिए मैंने इसको सीधी साइड पे टर्न कर लिया है और यहाँ पे ये जो हमने कट लगाया है यहाँ पे हम हुक लगा लेंगे। और सेम इसी तरीके से ये जो हमारा फ्रंट का पीस है इसको भी हम तैयार कर लेंगे। पहले हम छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे, फिर इसके बाद इसको भी हम सीधी साइड पे टर्न कर लेंगे।
इसके बाद हम रिबन तैयार करेंगे। तो उसके लिए ये देखिए दो मैंने पट्टियाँ कट की हैं और इसकी लेंथ मैंने 31 इंच ली है और जो विड्थ है वो 4 इंच है। आप अपने हिसाब से इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे स्टिच करेंगे। तो ये देखिए इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे। एक पट्टी को लेंगे और इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और इसे मैंने थोड़ा सा ट्रायंगल शेप में कट किया है, ऊपर से पतला है, नीचे से चौड़ा है। और यहाँ पे अब हम साइड की स्टिच लगाएंगे और किनारों को भी स्टिच कर लेंगे। दोनों पीस में हमें सेम इसी तरीके से करना है। पहले यहाँ पे इस तरीके से स्ट्रेट स्टिच करना है और यहाँ पे थोड़ा सा ट्रायंगल शेप में स्टिच करना है। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने इसे स्टिच कर लिया है और यहाँ से जो ये एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको कट कर देंगे। इसके बाद हम इसको पलट लेंगे, जैसे हम अपनी डोरी को पलटते हैं। दोनों बेल्ट को हम सेम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। मैंने दोनों बेल्ट को पलट लिया, अब इसके ऊपर हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे। अभी जो हमने अपर पार्ट तैयार किया है, इनके शोल्डर को हमें अटैच करना है। तो दोनों पीस को जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आमने सामने रखेंगे और ये देखिए शोल्डर के पास जो ये जगह है इसके अंदर दूसरे पीस को इस तरीके से हमें डालना है दोनों ही तरफ। और जो लाइनिंग का फैब्रिक है उसको मैंने एक तरफ रखा है और जो मेन फैब्रिक सीक्वेंस वाला है और टापेटा वाला है उसको एक तरफ रखा है। और यहाँ से इसको इसके ऊपर इस तरीके से टर्न कर लेंगे और बिल्कुल बराबर से करके यहाँ पे ये देखिए इस तरह से इसको बराबर से करना है और यहाँ पे हमें इसे स्टिच करना है। तो ये देखिए, ये मैंने इसे यहाँ पे स्टिच कर लिया है और अब इसे हम सीधी साइड पे टर्न कर लेंगे। और ये देखिए, ये हमारा शोल्डर दोनों तरफ से कितनी फिनिशिंग के साथ अटैच हो गया है। और अब इसके बाद इसके आर्म होल पे और नेक पे हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, मैंने टॉप स्टिच लगा लिया है और अब हम बेल्ट अटैच करेंगे। तो बेल्ट को जो ये फ्रंट का पीस है उसमें इस तरीके से हम रखेंगे और इसे पहले पिन से सिक्योर कर लेंगे। नीचे की साइड में मैंने थोड़ी सी जगह छोड़ दी है क्योंकि नीचे की तरफ हमें अपने स्कर्ट पार्ट को अटैच करना है। इसके बाद बेल्ट को अंदर की तरफ रखेंगे और दूसरे वाले बेल्ट को भी दूसरी तरफ थोड़ी सी जगह नीचे छोड़ करके इसको भी हम यहाँ पे पिन की हेल्प से पहले सिक्योर कर लेंगे। और इसको भी अब अंदर की तरफ रख के जो बैक का पीस है उसको फ्रंट के ऊपर इस तरीके से रखेंगे बिल्कुल बराबर से। और यहाँ पे अब हम साइड की स्टिच लगाएंगे। तो ये देखिए, हमने साइड की स्टिच लगा ली है। अब ये जो स्कर्ट का पार्ट है और अपर पार्ट है दोनों को हमें ज्वाइंट करना है। तो दोनों को आमने सामने जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ इस तरीके से रखेंगे। और ये जो स्कर्ट का पार्ट है यहाँ से देखिए इसको इस तरह से खोलेंगे और ये जो हमारा अपर पार्ट है इसको अब यहाँ पे वेस्ट लाइन से हम इसके अंदर ले लेंगे और दोनों पीस को बराबर से करके पूरे राउंड में हमें इसे स्टिच करना है। तो मैं ये करके फिर फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। तो ये मैंने स्कर्ट पार्ट को और अपर पार्ट को ज्वाइन कर लिया है और कुछ इस तरीके से ये हमारा फ्रॉक बन करके तैयार हुआ है। इसकी वेस्ट लाइन पे मैंने ये स्टोन वाली लेस अटैच की है। आप अपने हिसाब से इसे किसी भी तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं फ्लावर्स के साथ या फिर लेस के साथ। और ये इसका फाइनल लुक है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा आपको, और पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।